इस वीडियो में हम लोग Table Alias के बारे में पढ़ेंगे। Table Alias का यूज़ करके हम लोग एसक्यूएल क्वेरी को छोटा तथा समझने में आसान बना सकते हैं। Table Alias का यूज़ हम लोग ज़्यादातर टेबल ज्वाइन में करते हैं, जो कि हम लोग आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे। फिलहाल इस वीडियो में चलिए Table Alias पे एक एग्जाम्पल देखते हैं। अभी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं एक डिपार्टमेंट टेबल है, जिसमें यहाँ पे डिपार्टमेंट नंबर 10, 20, 30 और 40 है और उस डिपार्टमेंट का नाम है M C A, M B A, B C A और एम टेक। यहाँ पे एक दूसरा टेबल है ई एम पी, इसमें बहुत सारा एम्प्लॉई है और यहाँ पे एम्प्लॉई नेम है और डिपार्टमेंट नंबर है। आप ये दोनों टेबल पे गौर कीजिए। इस टेबल में ई एम पी टेबल में डिपार्टमेंट नंबर है और यहाँ पे डिपार्टमेंट नंबर और उसका डिपार्टमेंट का नाम है। यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है, यहाँ पे वो सब एम्प्लॉय नेम और उसका हम डिपार्टमेंट नेम देखना चाहते हैं। चलिए हम लोग एक क्वेरी यहाँ पे रन कराते हैं, फिर हम लोग उस क्वेरी को Table Alias का यूज़ करके रन कराएंगे। जैसे हम लोग यहाँ लिखते हैं सेलेक्ट, हमको क्या चाहिए, ई नेम चाहिए और क्या चाहिए हमको, डी नेम चाहिए। लेकिन ध्यान रहे ई नेम कहाँ है तो वो ई एम पी टेबल में है और डी नेम कहाँ है तो डिपार्टमेंट टेबल में है। इसलिए हम लोग यहाँ लिखेंगे select E name comma D name from E M P comma D P T, दोनों टेबल का नाम दे दिए। और हम अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ज्वाइन करना पड़ेगा, दोनों टेबल से हमको रिलेट करना है, इसलिए हम लोग को यहाँ ज्वाइन करना पड़ेगा। डिटेल में ज्वाइन हम लोग आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे। फिलहाल हम लोग यहाँ लिखते हैं where D E P T dot D number equal E M P dot D number, यानी हम यहाँ बोल रहे हैं कि डिपार्टमेंट का डी नंबर जो है वो ई एम पी के डी नंबर के बराबर हो, वो सब का ई नेम और डी नेम सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जब हम इंटर करेंगे आप देख सकते हैं मेरा ई नेम में आया सहाज, स्वारा और सानवी और उनका डिपार्टमेंट नेम आया, यानी एम्प्लॉय नेम और डिपार्टमेंट नेम यहाँ लिस्ट हुआ। ध्यान रहे यहाँ तीन ही आ रहा है क्योंकि यहाँ पे चौथा जो है पारम, उसका डिपार्टमेंट नंबर 50 है जो कि इसमें नहीं है, और इस डिपार्टमेंट नंबर में एक 40 है एम टेक जो कि इसमें कोई 40 डिपार्टमेंट नंबर में कोई एम्प्लॉय नहीं है, इसलिए ये नहीं आया है। इसलिए हमको तीन रिकॉर्ड मिला है, स्वारा, सानवी और सहाज का यहाँ पे आउटपुट में हमको मिल रहा है। अब चलिए हम लोग यहाँ पे Table Alias समझते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग लिखे हैं D E P T dot D number और E M P dot D number यहाँ पे लिखे हैं। इस क्वेरी को हम लोग थोड़ा सा इस तरह से कर सकते थे, जैसे select E name D name from E M P और इसका नाम हम लोग छोटा देते हैं ई और डिपार्टमेंट इसका छोटा नाम दे देते हैं हम लोग डी, और यहाँ पे हम लोग डिपार्टमेंट नहीं बल्कि हम लोग डिपार्टमेंट का छोटा नाम हम लोग क्या लिखे हैं डी, यहाँ डी करते हैं डी डॉट डी नंबर, और एम्प्लॉई का क्या लिखे हैं हम लोग छोटा नेम ई, यहाँ पे लिख देते हैं ई डॉट डी नंबर।
यानी हम लोग EMP को E बना दिए और डिपार्टमेंट को DEPT को D बना दिए, और वहीं यहाँ D डॉट डी नंबर यानी department dot D number equal E dot D number, इसका मतलब हुआ employee dot E M P dot D number. अब हम यहाँ पे इंटर करेंगे, हमको आउटपुट सेम मिलेगा, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिए जो EMP को जो हम E बनाए हैं और DEPT को जो D बनाए हैं, यही यहाँ पे हम लोग Table Alias बनाते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्लॉई जो टेबल था उसका नाम हम लोग E दे दिए और डिपार्टमेंट का नाम हम लोग D दे दिए, और आगे में हम लोग वहीं E और D यूज कर रहे हैं, न कि EMP लिख रहे हैं या फिर डिपार्टमेंट DEPT। तो यहाँ पे ये छोटा मेरा टेबल है, जब ये क्वेरी लंबा होगा, मेरा बड़ा क्वेरी हम लोग पे जब काम करेंगे, वहाँ पे Table Alias का यूज़ क्वेरी को आसानी से छोटा बना सकता है और समझने लायक बना सकता है। तो उम्मीद करते हैं आप ये Table Alias इस वीडियो में समझ गए होंगे। Thank you.